Hello everyone, welcome to kitchen champ. आज हम सोयाबीन की मिठाई बनाने जा रहे हैं। ये बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है और इस मिठाई को पाँच छः दिन तक खा सकते हैं चाशनी में रख करके। ये मिठाई ख़राब नहीं होती है और इस मिठाई का जैसे जलेबी का टेस्ट आता है वैसा ही आएगा। वीडियो को लास्ट तक देखना अच्छे से ताकि आपको समझ में आए कि कैसे बनाते हैं। आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बोल में सोयाबीन ली है और ये ग्राम में नापें तो 100 ग्राम के लगभग हैं। अभी सोयाबीन को गर्म पानी में डालेंगे। तो यहाँ पर इस कंटेनर में मैंने पानी गर्म कर लिया, यानी पानी को उबाल लिया है। अब इसमें डाल देंगे और इसको रखेंगे 10 मिनट तक के लिए ताकि अच्छे से गल जाए सोयाबीन और पानी के अंदर अच्छे से डुबो देंगे। तो सोयाबीन को रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं, ये अच्छी तरह से फूल चुके हैं, तो आप देख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम कम हो तो सोयाबीन को बॉईल भी कर सकते हैं, यानी बॉईल करने में 2-3 मिनट उबाल लेंगे पानी में, 2-3 मिनट तक के लिए अच्छे से गल जाएँगे। अब हम एक कंटेनर लेंगे और छलनी लेंगे, उसके पूरा पानी निकाल देंगे सोयाबीन का। तो पूरी सोयाबीन को छलनी के ऊपर डाल देंगे। अब दबा दबा कर चम्मच की सहायता से पूरा पानी निकाल देंगे, या फिर ठंडे होने के बाद में हाथ से भी निचोड़ सकते हैं, लेकिन पानी पूरा निकालना है। तो पानी पूरा निकाल दिया है। अब रखेंगे सोयाबीन को अलग। अब यहाँ पर एक बर्तन ले लेंगे, कोई भी परात या ले सकते हैं, और इसके अंदर एक कटोरी भर करके मैदा डाल देंगे। ये ग्राम में नापे तो 150 ग्राम है। और 2 चम्मच भर करके घी डाल देंगे। आप रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, जो भी आपकी पसंद हो वो डाल सकते हैं। घी डालने के बाद में यहाँ पर मिक्स करेंगे पूरे मोइन को अच्छी तरह से। तो घी को मैंने मिक्स कर दिया है, तो देख सकते हैं इस तरह का मोइन होना चाहिए, यानी मुट्ठी में बांधेंगे तो थोड़ा सा बिखरना चाहिए। अब यहाँ पर डालेंगे हाफ टी स्पून यानी आधा चम्मच बेकिंग सोडा और इसके बाद में डालेंगे दही लिया है मैंने एक कटोरी भर करके, यानी मैदा ली थी उसी कटोरी से। अब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आधा मिक्स कर दिया है तो धीरे धीरे मिक्स करेंगे। अब आधा कटोरी और मिक्स कर देंगे तो उसमें पूरा दही, डेढ़ कटोरी दही लग जाएगा, यानी एक कटोरी मैदा में डेढ़ कटोरी दही मिक्स किया है मैंने। दही हमारा ताज़ा ही होना चाहिए, अगर खट्टा होगा तो मिठाई अच्छी नहीं बनेगी। अब अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है दही और मैदा को। इसमें गांठें नहीं रहनी, यानी गुठलियाँ एक भी नहीं रहनी चाहिए। पाँच छः मिनट तक फेंटना है। अगर टाइम कम हो तो आप मिक्सर जार में ग्राइंड कर सकते हैं। थोड़ा सा दही और मिक्स किया है मैंने, यानी पूरा डेढ़ कटोरी यूज किया है।
तो आप विस्कर की सहायता से भी मिक्स कर सकते हैं या फिर मिक्सर जार में ग्राइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने फेंट लिया अच्छी तरह से, पाँच छः मिनट तक यानी क्रीमी क्रीमी टाइप बन गए हमारा पेस्ट। तो इस तरह का पेस्ट होना चाहिए। अब मैं यहाँ पर डालूँगी फूड कलर, आपकी पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इस मिठाई का कलर अच्छा आएगा। अब अच्छी तरह से मिक्स और कर देंगे इसको। तो फूड कलर भी मैंने मिक्स कर दिया है, तो आप देख सकते हैं इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए हमारी मिठाई की। तो पेस्ट रेडी है। अब यहाँ पर जो सोयाबीन ली थी हमने निचोड़ करके, वो डाल देंगे इसमें और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो सोयाबीन को मैंने मिक्स कर दी है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। यहाँ पर एक पैन लिया है मैंने और एक कटोरी भर करके चीनी डाल देंगे। जो मैदा ली थी वही सेम कटोरी लिया मैंने फुल भर करके, और वही सेम कटोरी से डाल देंगे एक कटोरी भर करके पानी। ग्राम में नापें तो ये 200 ग्राम चीनी है। चीनी अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब हम डाल देंगे इलायची पाउडर, छिलके के साथ ही डाला है मैंने कूट करके इलायची दो चम्मच, और फूड कलर डाल देंगे। फ्लेम मीडियम रखेंगे और मिक्स करते जाएँगे। तो चार पाँच मिनट लगेंगे चीनी घुलने में। तो हम यहाँ पर चाशनी नहीं बनाएँगे, सिर्फ मिक्स ही होने देंगे चीनी को पानी के अंदर। अगर चाशनी बना लेंगे तो जो मिठाई है हमारी उसके अंदर चीनी नहीं जाएगी, यानी चाशनी बन जाएगी तो। और अब चेक करेंगे कि चीनी मिक्स हो चुकी है क्या। तो जैसे हाथ के लगाएँगे तो जैसे शहद का चिपचिपापन होना होता है ना, वैसा ही होना चाहिए। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन में तेल गरम करके रखा है। तेल गरम होना चाहिए, उसके बाद में ये डाल देंगे। एक बार फ्लेम मीडियम रखें, उसके बाद में लो कर देंगे ताकि अच्छी तरह से हमारी जो मिठाई है वो पक जाए। तो यहाँ पर मैंने सारे डाल दिए हैं। डालने के बाद में इसको पलट देंगे अच्छी तरह से। ये बहुत ही आसान है बनाना मिठाई और टेस्टी भी बहुत बनती है। तो टोटल पकने में पाँच छः मिनट लगेंगे। अब हम एक झारे में निकाल लेंगे। इसी तरह से सारी मिठाई को बनाकर हम तैयार कर लेंगे। इस मिठाई में दो ही चीज़ों का ध्यान रखना है। पहली बात तो यह है कि जो हमारे हमने जो पेस्ट बनाया है मैदा का वो अच्छा बनना चाहिए, और दूसरी बात यह है कि जो हमने चीनी का घोल बनाया है उसका भी ध्यान देना है कि वो ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और एक या दो दार की चाशनी भी नहीं बननी चाहिए। तो सारी मिठाइयाँ हमने बना ली हैं। अब जो चाशनी बना के रखी है उस चाशनी को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे, अगर ठंडी हो गई है तो, और ज़्यादा गर्म भी नहीं करेंगे, नॉर्मल से होनी चाहिए। अब चाशनी के अंदर डाल देंगे जो हमने सोयाबीन की जो भी बालूशाही पकौड़ी कुछ भी नाम रख सकते हैं इनका। और चाशनी के अंदर पूरी डूबनी चाहिए। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो चाशनी भी ज़्यादा बना सकते हैं। अब सर्व करेंगे।
तो सोयाबीन की मिठाई हमारी तैयार है, बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनी है। और इस मिठाई को डब्बे में डालकर रख देंगे फ्रिज में तो ये मिठाई ख़राब नहीं होगी चार पाँच दिन तक के लिए। और जो बच्चे सोयाबीन की सब्ज़ी या सोयाबीन की चाप, सोयाबीन की पकौड़ी नहीं खाते हैं तो इस मिठाई को बहुत ही खुशी से होकर खा लेंगे बच्चे। तो आपने देखा कितने कम सामान में यह मिठाई बनकर तैयार हो गई है। अगर इस मिठाई को खाएँगे तो बालूशाही को खाना भी भूल जाएँगे। और इस मिठाई को और भी टेस्टी बनने के लिए काजू, पिस्ता, बादाम कुछ भी डाल सकते हैं। अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। थैंक्स दोस्तों, tata, take care, bye bye. नई रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं।